हेलो इस्टूडेंट्स वेलकम टू दक्ष्णाई क्लास्रूम आज की क्लास में अपन जो पनने लास्ट क्लास में पढ़ा था एरिया ऑफ दी पैरलल ग्राम एंड एरिया ऑफ दी ट्राइंगल उस पे बेस्ट कुछ प्रॉब्लम्स करने जा रहे हैं ठीक है तो लास्ट क्लास में देखो अपनने क्या चीज इंपोर्डेंट बाते हैं अपनने देखिए कि कोई भी दो पैरलल लाइन अपन ले उनके बीच में सेम बेस के साथ यह ना मालों AB अपनने कॉंस्टेंट किया है उस AB के साथ जितने भी पैरललल ग्राम बनेंगे सब का एरिया क्या होगा सेम जितने भी पैरलल ग्राम बनेंगे इन सब का एरिया क्या होगा बच्चों सेम जिसे ABCD और ABEF इन दोनों पैरलल ग्राम का एरिया क्या होगा बच्चों सेम होगा एक यह बात पढ़िए अपनने और अपनने क्या देखा है कि दो पैरललल लाइन के बीच में स यह सेम बेस के साथ जितने भी ट्राइंगल्स बनेंगे सब का एरिया क्या होगा सेम क्योंकि बेस वही है तो सिर्फ हाइट ही तो चेंज कर सकती है अब हाइट अपने रेस्टिक्ट कर दी किससे दो पैरलल लाइन बनागे यह जो C है यह C double dash मान लो तो अपने बोला कि triangle A B C का area जो होगा that will be equal to triangle A B C double dash कोई भी दो parallel line अपने उठाई उनके बीच में with given base यहना base same होना चाहिए उस triangle का base same यदि है तो दोनों का area क्या होगा बच्चों same ठीक है तो यह दो बातों बेस्ट यह problem से अपने पास शुरू करते हैं अपन त्यूसर नमबर वन पढ़ो एक बार इन ए parallel gram A B C D A B is equal to 8 cm the altitudes corresponding to side A B and A D are 4 cm and 5 cm respectively find A D ठीक है तो देखो अपन को क्या बोल रहा है एक parallel gram है इस तरीके का मानलो यह parallel gram है ठीक है the altitude corresponding to side A B A B के corresponding altitude क्या होगा A B पे altitude होगा यह वाला इसकी length अपने को दी हुई है 4 cm ठीक है और A D पे जो altitude बनने वाला है A D लाइन पे altitude कौन सा बनने वाला है देखो इस लाइन को आगे बढ़ाने पे यह जो altitude मिल रहा है यह लाइन A D पे altitude है यह 4 cm है और यह अपने को कितना दी आवा है 5 cm ठीक है A B की length दी हुई है A B length किदर ही होगी 8 cm गिवन है यहना this length is given to us 8 cm We have to find A D length अब देखो आपन area of the parallel gram जानते है area of the parallel gram क्या है base into corresponding altitude तो अपने बोला कि area of triangle A B C D area of parallel gram A B C D parallel gram A B C D का जो area है area of the parallel gram A B C D को अपन दो तरीके से लिख सकते है कैसे length A B into उसका altitude क्या है 4 cm should be equal to what length A D into उसका corresponding altitude which is 5 cm यह दोनों same होना चाहिए A B की length भी दी हुए अपने को 8 into 4 is equal to A D को मैं यह दी X माल लू तो X into 5 हो जाएगा एरिया तो सेम होगा ना parallel gram का area चाहिए इधर से निकालो चाहिए A D के respect में निकालो area तो सेम होना चाहिए कोई भी एक अपने को safe दियाबा उसका area हमेशन क्या होगा equally होगा constant होगा चाहिए तुम अलग-अलग किसी भी method से calculate करो area change नहीं हो सकता है ना तो यह दोनों का area क्या होगा बच्चों सेम दोनों का area यह दी सेम होगा तो यहां से x की value क्या आई 32 अपन 5 ठीक है इस इस problem number 1 next देखो question number 2 question number 2 पढ़ो एक बार prove that xy divides a b c d into two equal parts तो कोई भी xy है क्या कोई भी line general line है यह कुछ भी हो सकता है ना यह vary कर सकता है एक line है xy जो की o से pass करती है वो इस parallelogram को two equal parts में area के respect में area के respect में two equal parts में divide करती है यह अपने को prove करना है तो अपने पास देखो यह एक parallelogram है a b c d अब इस parallelogram में अपने को क्या दिया वा है यह a c हो गया यह b d हो गया यह o p intersect करता है तो कोई भी line अपन उठा लेते हैं यह general line है अब देखो इसको कैसे proof करेंगे इसको proof करने के वैसे बहुत सारे तरीके हैं अपने पास सबसे easiest way क्या है अपन कोई एक side का area माल लेते हैं this area this area and this area यह टीन area अपने पास तो इस जो यह जो भी बन रहा है quadrilateral a x a x y d अपने को proof करना this is half of area of area of quadrilateral a b c d a b c d के area का यह क्या है बच्चों half यह अपने को proof करना है अब कैसे proof करेंगे तो अपने बोला कि o a d जो triangle है triangle a o d यह देखो congruent होगा किसकी कैसे देखो यह angle यह angle से किस triangle से congruent करना चाहरा हूँ है b o c से b o c triangle से congruent करना चाहरा है तो यह o point है इस o point पे इधर angle यह बन रहा है तो दोनो angle equal है तो यह दोनो theta same हो गए और यहां पे यह length मुझे पता है कि यदि if this is a parallel gram then at this point db will be bisected by o ठीक है o will bisect db तो यह length o b length o b length is equal to क्या होगा बच्चों o b length is equal to o d इस वाले triangle में o d होगा तो इधर वाले triangle में o b होगा angle o दोनों में same है तीसरी बात यह length के बारे में भी अपन बोल सकते है this length is equal to this length so o c o a is triangle में and o c is triangle में तो अपन बोल सकते हैं कि side angle side से यह दोनों triangle क्या होगा है बच्चों congruent तो triangle a o d is congruent with triangle a o d is congruent with a के corresponding point जो है वो है अपने पास c ठीक है बस अपने को तो concurrent proof करते ही अपने को पता है कि दो triangle यदी concurrent है तो उनका area क्या होगा same तो इसका area माल लेते है यदी x तो इसका area में बच्चों क्या होगा x सही बात अब ये ये काम हो गया अब अपन क्या उठा रहे हैं इस triangle को उठा ले माल लो इस triangle को उठा लिया इस triangle की यदी बात करें इस triangle में क्या क्या अपन बोल सकते हैं देखो ये length equal to इन दोनों triangle को अपन अब concurrent proof करना चाहरा है ये angle दोनों में same है ये angle दोनों में same होगा एक angle हो गया angle के angle बगल वाली side भी अपने को same मिल जाए तो काम हो जाएगा बट angle के angle बगल वाली side अपने को same नहीं दी वह अपने को पता नहीं है पट अपने को ये क्या पता है ये length this length is equal to this length do length is equal to अपने पास ये ob length तो ये length equal हो गई और ये angle ये दी same अपन प्रूफ कर दें this angle is equal to है न अपने पास ये क्या है ये angle equal है बच्चों किसके इस वाले angle के होगा की नहीं बोलो alternate angle है तो parallel में parallel sides है ये दोनों क्या है parallel sides है उसको ये transverse line BD cut कर रहा है तो ये वाला जो angle हुआ और ये वाला angle हुआ दोनों क्या होगे same तो ये angle यदि अपने पास कुछ theta 1 आता है तो ये angle भी क्या है बच्चों theta 1 ये angle मालो theta 2 है तो ये angle भी क्या होगा theta 2 अब angle side angle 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 side angle angle side angle angle side angle ये दोनों triangle क्या होगे congruent है तो अपने बोला first second त्राइंगल d o y triangle d o y congruent है बच्चों किसके triangle d o y congruent है triangle d के corresponding point कौन सा होगा इसमें b तो b o x तो यहां से अपने ये proof कर दिया कि भाई इसका यदि अपने area y माना तो इसका area भी बच्चों क्या होगा y सही बात अब देखो इस वाले triangle में यह दी अपन आए है same सारी same बाते है अपन इसके लिए भी बोलते हैं कैसे देखो यह दोनों length यह दोनों length equal होगी इन दोनों triangle को पकड़ रहे है अपन यह triangle को और यह triangle को जो o से originated यह दोनों triangle है इसके अपन बात कर रहे हैं क्या इसको अपन congruent proof कर सकते हैं बिल्कुल कर सकते हैं कैसे देखो यह angle same है यह angle दोनों का क्या हो गया same हो गया और यह length equal है और यह angle this angle is equal to this angle ठीक है तो यह माल लेते हैं theta है तो यह angle theta यह side तो angle side angle angle side angle से यह triangle आपस में क्या होगे बच्चों congruent तो यह भी congruent हो गया कौन कौन सा triangle a o capital X is congruent with a के corresponding point है c तो c o y तो इससे अपने को यह समझ में आया है इसका area माल लो z है तो इसका area भी क्या होगा बच्चों z तो यह अपन प्रूफ कर चुके हैं कि area of AXYD area of AXYD क्या होगा X plus Y plus Z area of area of quadrilateral AXYD यहां से देखो इसमें AXYD का area अपने पास क्या रहा है बच्चों X plus Y plus Z इसको 2 से multiply divide करेंगे वो बन जाएगा 2X plus 2Y plus 2Z और 2X plus 2Y plus 2Z इस पूरे का area क्या X, X, Y, Y, Z, Z तो इसको अपन क्या लिख सकते है area of quadrilateral A, B, C, D सब्धनारी बार तो congruency से अपने यह प्रूफ कर दिया कि यह जो line है कोई भी line O से पास करती हुई कोई भी line अपने random कोई भी line जो O से पास कर दी है इसको X और Y पे यह दी कट कर दी है तो इसको दो equal parts में divide करेगी पक्का ठीक है यह था आपने पास question number 2 question number 3 पढ़ो और उसका diagram बनाओ A, B, C, D is a trapezium with A, B is parallel to DC, a line parallel to AC intersects A, B at X and B, C at Y ठीक है B, C at Y prove that area of triangle A, D, X is equal to area of triangle A, C, Y सोचने इसको A, B, C, D is a trapezium first of all तो अपने बनाया है कि कोई trapezium है A, B, C, D इस तरीके से यह trapezium बना लेते हैं A, B, C, D is a trapezium A, B is parallel to DC यह A, B हो गया और यह A, B is parallel to DC A line parallel to AC यह जब कुछ नहीं दियावा हो तो आपको जो points एजियूम करने हैं या तो आप clockwise एजियूम करो या anti-clockwise एजियूम करो सारे के सारे ऐसा नहीं कि A, B, C यहां लिग दो, D यहां लिग दो A, B, C, D जो भी चलेगा अपने को हमेशा points इस तरीके से एजियूम करने होते हैं या तो S एजियूम करो या S एजियूम करो पर continuous होने चाहिए यह ना इस तरीके से नहीं कि बीच में सही कहीं अपन भाग के C यहां रख दे, D यहां रख दे तो चीजें जो interpretation है वो गलत हो जाएगा continuation में होने चाहिए चाहिए तो A, B, C, D यह अपने पास के आगया trapezeum यह notation है, basic notation है कि आप जो भी एजियूम करेंगे continuation में एजियूम करेंगे B के बाद आपको C रखना है इस ABCD देने का मतलब ही यह है तो ABCD is a trapezeum with AB is parallel to DC यह दोनों parallel है ए लाइन parallel to AC तो उसके लिए पहले AC बना लेते ए लाइन parallel to AC intersects AB at X AB को X पर intersect करती है मतलब parallel है AC के parallel यह line बना देते है आप तो यह length और यह line भी आपस में क्या है बचो parallel है इसको X पर cut करती है और इसको Y पर cut करती है ठीक आगे दिखते है प्रूव देट area of triangle ADX अब ADX यह area ADX is equal to proof करना है किसके ACY ACY यह दोनों area equal है यह अपने को proof करना है ठीक है सोचते है पर इसमें किस बात का use कर रहे है कि between two parallel lines area with given base area of two triangle will be same तो देखो यहाँ पर यह AX length है इस AX पर मैं दो triangle देख रहा हूँ पहले इसको मैं ऐसे join कर देता हूँ ठीक है बात समझना अच्छे से area of triangle triangle AXD is equal to AXC होगा क्या बोलो AX base के साथ C और D किस पर है parallel line के दूसरी parallel line पर कोई point हो तो AX base के साथ दो triangle हो गए area of AXC इसमें कोई दिखकर नहीं है राइट किस property से लिख रहे है लिख रहे है हमन same base between two parallel lines triangle width same base between two parallel lines यहां से अपन यह बात लिख सकते first अब यहां से अपना proof नहीं हुआ मुझे AXY के equal proof करना है अब देखो अपन क्या बोल रहे है इसको अच्छे से समझना यह दोनों line भी parallel दी हुई है यह दोनों line भी parallel दी हुई है अपने लाइग यह दोनों triangle को अपने को connect करना है ACX and ACY अब ACY क्या अपने पास यह ACY है और ACX क्या है अपने पास तो मैं इन दोनों triangle को देख रहा हूं बच्छों AC base के साथ एक पॉइंट अपने पास X और एक पॉइंट अपने पास Y ACY और ACX ACY ACY और ACX दोनों का area क्या same होगा क्या बोलो क्यों होगा same कि यह AC base तो common है दोनों में किस-किस में triangle ACX and triangle ACY यदि अपन बात करें AC base तो common हो गया बोलो AC base common हो गया और जो X और Y point है जो third vertex है that lies on the parallel line यह parallel line दी हुए है XY क्या दिया हुए X and Y are such that parallel to AC यह line parallel to AC तो AC के parallel है यह line तो यह दोनों line यदि parallel है अपने पास तो अपन बोल सकते हैं कि triangle ACX और triangle ACY का एरिया क्या होगा बच्चों से है ना तो triangle ACX का एरिया is equal to area of triangle ACY congruence से नहीं बोल रहे हैं यह बड़ congruence हो सकता है हो हो सकता है ना बट अपन यह चीज जानते हैं कि दो parallel line के बीच में यह triangle आ रहे हैं और AC इसमें common base है तो हाप base into height जब कर रहे होंगे तो यह जो height यहां से मिलेगी और यह जो height यहां से मिलेगी triangle with same base और base यहां पे क्या है base है यहां पे AC same properties है यह बात अपन बोल सकता है अपना proof हो गया क्या बोलो यह इसके equal है यह इसके equal है hence A equal to B, B equal to C this implies A equal to C निख सकते हैं hence we can write triangle AXD का area is equal to क्या होगा is equal to area of triangle A, C, X is equal to होगा area of triangle A, C, Y यह पन proof को चोगा तो this is equal to this proof होगा AXD का area is equal to होगा AX A, C, Y का area A, C, Y का area समझ भाई रहा है ना अच्छा क्यूसन है थोड़ा सा अपने को इसमें दिमाग लगा ना था थीक है next देखो क्यूसन नमबर 4 क्यूसन पढ़ो पहले A, B, C, D is a quadilateral a line through D parallel to AC meets BC produced in P its own in figure तो यह बोल रहा है कि एक अपने पास quadrilateral है इस तरीके का कुछ इस quadrilateral का कुछ खास बात नहीं है कि यह parallel gram है ऐसा कुछ नहीं दिया यह quadrilateral है general quadrilateral मानेंगे अपन a line through D a line through D parallel to AC यह अपने पास AC है a line through D parallel to AC AC की parallel बनानी है अपने को a line through D point parallel to AC meets BC produced BC को आगे बढ़ाने पे in P यह point अपने को दियावा है in P as on in figure then prove that area of triangle ABP area of triangle ABP ABP यह triangle का area बोल रहा है किसके equal होना चाहिए area of quadrilateral ABCD ABP सो जो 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 यह तो D है न ABP ABPA area of triangle ABP P P point यह है अपने पास area of triangle ABP equal to prove करना है quadrilateral ABCD के area quadrilateral ABCD के area के थीके कैसे प्रूफ करेंगे यह न यह भी एक अच्छा क्यूसल है अपने को यह दियावा कि यह दोनों क्या है parallel है यह दोनों यह भी parallel है तो अपन एक बात बोल सकते हैं क्या बात बोल सकते हैं बई दोनों में एक चीज समझो इसको मैं X नाम दे दू इसको मैं इस area को Y नाम दे दू इसको Z नाम दे दू इसको कुछ W नाम देदो तो area of triangle area of triangle ABP triangle ABP का area अपन क्या बोल सकते है X प्लस Y प्लस W सही यह बात कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है इसका area मैंने W माना इसका Y माना इसका X माना इसमें कोई दिक्कत नहीं है बोलो फिर अपने बोला area of triangle quadrilateral ABCD quadrilateral ABCD का area क्या होगा X प्लस Y प्लस Z अच्छा अब इन दोनों को equal proof करना है इसका मतलब मुझे यह proof करना है कि W is equal to what? Z getting my point इसका मतलब अपने को क्या proof करना है W is equal to Z यह दोनों का area होगा same ठीक है अब इन दोनों का area है अपन same कैसे proof करें इस पर अपना discussion है ठीक है यह parallel नहीं दिया वावत चोगे जोनों अब यह तो अपन equal proof नहीं कर पाएंगे बट अपन यह Y प्लस Z को यदि उठाएं तो अपन किसकी बात कर रहे है Y प्लस Z एरिया का Y प्लस Z एरिया किसका है ट्रैंगल A, C, D का D का ट्रैंगल A, C, D का area Y प्लस Z ऐसे ही Y प्लस W की बात करें वो है ट्रैंगल A, C, P का इन दोनों को अपन यदि equal proof करते हैं तब भी अपना काम हो जाएगा क्योंकि बाकित तो जो X है वो same है दोनों में यह दोनों is equal to यह दोनों का sum अपने proof कर दिया तो अपना काम हो जाएगा यह अपन प्रूफ कर सकते हैं है ना देको A, C दोनों में A, C, A, C बेस common है P point और D point के दी बात करें तो यह रहा P point यह रहा D point काहां पहें P point और D point parallel line के parallel line का इस A, C के parallel एक line है उस पे दो point है तो between any two parallel line with given base area will be same because इन दोनों की height यह दी बात करेंगे तो height दोनों के लिए यह दोनों parallel line के बीच की तो distance से वह ही height होगी यहाँ पे height यह हो जाएगी तो यहाँ पे height हो जाएगी बच्चों यह तो half base into height वाले formula में base दोनों के लिए A, C है height दोनों के लिए H है hence hence these two triangles will have equal area तो अपन बोल सकते हैं की triangle A, C, D का area is equal to what area of triangle A, C, D using what using triangle with same base same base and and between two parallel lines इस प्रपर्टी से इन दोनों को equal बोल दिया अब यह दोनों equal हुआ मतला Y plus Z is equal to Y plus W hence Z is equal to W Z equal to W proof करते ही अपना यह काम हो गया बोलो hence अपन बोल सकते हैं area of triangle A, B, C is equal to A, B, C नहीं यह P है triangle A, B, P A, B, C नहीं यह बच्चों यह क्या है triangle A, B, P का area is equal to a triangle A, B, C, D na A, B, P is equal to triangle A, B, C, D proof हो गया कैसे देखो इसका area आपन क्या लिख सकते हैं इसका area आपन लिख सकते हैं X plus Y plus W और इसका आपन लिख सकते हैं X plus Y plus Z we have already proved that Z is equal to W hence these two will be equal so समझ में आया होगा that is question number 4 okay thank you very much all the best आज के लिए इतना ही काफी next class में आपन पढ़ेंगे median और उससे related properties ठीक है so thank you गयँ सकते हैं यृ कि अपनी और उससे अस्ल़गे यृ को